हेलो एवरीवन, पिछले कुछ दिनों से 9th 11th के काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे हैं चैनल पे कि हमारा जो है कंपार्टमेंट लग गया है 9th क्लास में और 11th क्लास में, तो हम कंपार्टमेंट एग्जाम को कैसे क्लियर करेंगे, कंपार्टमेंट एग्जाम जो है होगा कैसे, कब होगा, कंपार्टमेंट का पेपर आएगा कहाँ से। तो ऐसे कितने सारे सवाल हैं। कंपार्टमेंट के पासिंग नंबर क्या होता है, कंपार्टमेंट का पैटर्न क्या होगा, किस तरीके से पेपर बनेंगे। और 9th 11th में बेसिकली आपने सुना होगा, आपने जो है यानी कि हर जगह आपने सुना होगा कि 9th 11th में कंपार्टमेंट किसी को मिलता नहीं है, लेकिन अगर, अगर आपको फिर भी कंपार्टमेंट मिला है तो इसका रीजन क्या है, आपको कंपार्टमेंट आखिर क्यों मिला है, तो इस सवाल का भी जवाब जानेंगे। क्योंकि सर्कुलर जो है यहाँ पे 9th 11th को लेकर आया है। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ, यानी कि इस चैनल पर दोस्तों चाहे कोई भी स्टूडेंट्स हो, चाहे 10 एंड 12 के हो, इसके अलावा दोस्तों 9th 11th के ही क्यों ना हो, सभी स्टूडेंट्स को दोस्तों बराबर जो है यहाँ पे पूरा कंप्लीट हेल्प मैं करता हूँ। तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो बच्चे यहाँ पे कहते हैं कि 9th 11th को लेकर कोई नहीं बात कर रहा है, हमें जो है हर जगह इग्नोर किया जा रहा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको बेशक हर कोई इग्नोर करे, लेकिन यहाँ पे दोस्तों इस चैनल पे आपको कोई इग्नोर नहीं करेगा, हर एक स्टूडेंट्स की बराबर मैं यहाँ पे हेल्प करूंगा। तो 9th 11th के बच्चे अपने आप को अकेले ना समझिए, हम आपके साथ हैं। तो 9th 11th के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, आपको अगर कंपार्टमेंट मिल गया है तो सबसे पहले मैं कहूंगा अपने आप को दोस्तों थोड़ा सा शांत करिए। आपको 9th 11th में कंपार्टमेंट मिला है तो आप यहाँ पे इकलौते नहीं है, आपके साथ साथ काफ़ी सारे बच्चे को कंपार्टमेंट मिला है। और एक बहुत ही बड़ी अच्छी बात आपको बताऊंगा, 9th 11th को कंपार्टमेंट जो मिलता है उसमें दोस्तों 9th 11th के जो बच्चे कंपार्टमेंट जिनको भी मिलता है वो बच्चे दोस्तों कंपार्टमेंट में नहीं रहते हैं, वो बच्चे इजीली पास हो जाते हैं। बस थोड़ा सा उनको मेहनत करना होता है, थोड़ा सा जो तरीके हैं कंपार्टमेंट को लेकर, इस सर्कुलर में काफ़ी सारी चीज़ें बताई गई है, पासिंग नंबर भी बताया गया है, कंपार्टमेंट कैसे मिल गया आपको और आखिर क्यों मिला है और आप किसे क्लियर कैसे करेंगे, काफ़ी सारी चीज़ों पे बात करेंगे। तो वन बाई वन करके बात करेंगे प्यारे स्टूडेंट्स। उससे पहले आप लोग दोस्तों एक काम करिए, इस वीडियो को जो है अपने हर एक स्टूडेंट्स के पास, अपने हर एक दोस्तों के पास शेयर करिए, ताकि ये वीडियो जो है जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आगे भी आपके लिए लाऊंगा, क्योंकि आप लोग के काफ़ी सारे सब्जेक्ट को लेकर कहना था कि हमें पेपर भी दी जाए, तो सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करा दूंगा। जितनी भी चीज़ें जो है यहाँ पे आपके एग्जाम को लेकर इंपॉर्टेंट है, कंपार्टमेंट को क्लियर करने के लेकर, क्योंकि कंपार्टमेंट का पेपर आपका एनुअल के पेपर से एकदम डिफरेंट आने वाला है, तो कैसा होगा सारी चीज़ें बात करेंगे। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिएगा, एक लाइक प्यारे स्टूडेंट जरूर करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करेगा इसी तरीके से आपको और ज़्यादा हेल्प करने की। और इसी तरीके से आप जैसे जितने भी स्टूडेंट्स हैं सभी को बराबर मैं इसी तरीके से आगे भी हेल्प करता रहूँ, तो आप लोग मुझे मोटिवेट करने के लिए एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए प्यारे स्टूडेंट्स बात करें, सबसे पहले आप लोग देखेंगे यहाँ पे जो सर्कुलर जारी करी गई है ये 9th 11th को लेकर जारी की गई है। हर जगह दोस्तों यहाँ पे बात करें अलग अलग स्टेट में जो है बच्चों के रिजल्ट यहाँ पे आने शुरू हो गए हैं। तो काफी सारे बच्चे जो है यहाँ पे लगातार कह रहे हैं कि हमें जो है एक सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट मिल गया है, तो किन्हीं का कहना है हमें दो सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट मिल गया है। अब आप लोग कमेंट करिएगा कि आपको एक में मिला है या फिर दो में मिला है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स कहा गया है, पहली चीजें कही गई है बोर्ड की तरफ से, यानी कि जो आपकी 9th 11th की जो बोर्ड है उन्होंने दोस्तों क्लियर किया है कि हमने उन्हीं बच्चों को कंपार्टमेंट दिया है जो एक या दो सब्जेक्ट में फेल थे, क्योंकि आपको यहाँ पे क्लियरली पढ़ सकते हैं जो दो सब्जेक्ट से ज्यादा में फेल थे उनको कंपार्टमेंट नहीं मिला। दूसरी चीज़ें यहाँ पे देखिए, बोर्ड ने यहाँ पे कह रखा है 9th 11th में जिन बच्चों की कंपार्टमेंट आई है आपके अप्रैल में ही एग्जाम को कंडक्ट करवा लिया जाएगा। तो अप्रैल में ही, यानी कि आपको ज़्यादा जो है यहाँ पे आपको जो है टाइम ज़्यादा जो है आपका बेस्ट नहीं होगा, अप्रैल में ही आपका एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा। 9th का भी एग्जाम जो है अप्रैल में ही हो जाएगा और 11th में ही हो जाएगा। अब यहाँ पे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे एक और जानकारी आप लोग देखिएगा, 9th 11th का अप्रैल में तो एग्जाम हो जाएगा, कितने नंबर का होगा तो आप लोग देखिएगा। तो यहाँ पे क्लियरली कहा गया है कि इस बार जो Compartment exam 9th 11th के बच्चों का होगा वो आपका सेम जो है 80 मार्क्स का ही होगा, यानी कि 80 मार्क्स, यानी कि मैथ का एग्जाम है तो 80 मार्क्स का होगा। यानी कि आपने जो एनुअल का जो एग्जाम दिया था ना, जैसे एनुअल एग्जाम आपने दिया तो मैथ आपका 80 नंबर का था, और जिन बच्चों की फिजिक्स केमिस्ट्री थी उनका 70 मार्क्स का एग्जाम था। तो जो एनुअल का जो पैटर्न था, एग्जाम का जो पैटर्न था मार्क्स वाला, वो सेम पैटर्न इस बार आपका अगेन होने वाला है। तो यानी कि पहला चीज़ें, यानी दो तीन चीज़ें तो आपको क्लियर हो गई, एग्जाम कब होने वाला है और कितने नंबर का एग्जाम होगा, तो ये सारी चीज़ें क्लियर हुई। तो सेम एनुअल वाला पैटर्न होगा लेकिन पेपर डिफरेंट होगा। तो ये चीज़ें समझिएगा, कहीं ऐसा ना हो कोई बच्चे यहाँ पे नीचे कमेंट्स करें कि एनुअल वाला पेपर को रट लें तो पास हो जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। वहाँ पे सारी चीज़ें बदल जाएगी और वहाँ पे जो चीज़ें आपको पढ़नी होगी वो कंपार्टमेंट के अकॉर्डिंग पढ़नी होगी। तो वो सारा चीज़ जो है मैं आपको बताऊंगा एक एक करके। सबसे पहले ये चीज़ें आपने देखा सर्कुलर में यहाँ पे चीज़ें कही गई है। पासिंग नंबर को लेकर कहा गया है, आप लोग यहाँ पे देखिए पासिंग क्राइटेरिया क्या है यहाँ पे कंपार्टमेंट के स्टूडेंट्स के लिए। तो पहले यहाँ पे 9th को लेकर जाने तो 9th को लेकर क्लियरली कहा गया है कि आपको जो पास होने के लिए मार्क्स चाहिए, आपको जो पास होने के लिए मार्क्स चाहिए आपके जो एनुअल एग्जाम हो गए, यानी कि एनुअल एग्जाम जो आप अभी देने वाले हैं, यानी कि अभी जो आप एग्जाम दिए थे उसमें आप तो फेल हो गए तभी आपको कंपार्टमेंट मिला है, लेकिन अब जो आप कंपार्टमेंट का एग्जाम देने वाले हैं उस कंपार्टमेंट के एग्जाम में आपको दोस्तों इतने मार्क्स लाने होंगे। कितने लाने होंगे? मिनिमम 25% मार्क्स लाना होगा तभी आप पास कहलाएंगे। यानी कि बात करें तो आप लोग का एनुअल का एग्जाम जो होगा, बेसिकली रिजल्ट कैसे बन रहा है यहाँ पे 9th 11th का और आपको पास कैसे किया जाएगा, तो बात यहाँ पे ये कही जा रही है कि 80 मार्क्स का आप एग्जाम देंगे, उसको जो है यहाँ पे कन्वर्ट कर दिया जाएगा 60 मार्क्स में। 60 मार्क्स में क्यों कन्वर्ट कर दिया जाएगा? क्योंकि इससे पहले आपने जो है हाफ ईयरली भी दे रखा है या फिर मिड टर्म जो है जिसे आप लोग कहते हैं, आप लोग मिड टर्म कहते हैं तो मिड टर्म, या फिर हाफ ईयरली आप लोग कहते हैं तो हाफ ईयरली, यानी जो भी आप कहते हो तो आप जो है ये एग्जाम को ऑलरेडी दे चुके हैं और आपको ऑलरेडी पता है कि आपके हर एक नंबर जो है जुड़ते हैं, चाहे वो हाफ ईयरली के हो या फिर आपके एनुअल के मार्क्स हो, तो हर एक मार्क्स जुड़ते हैं। तो आपका पैटर्न ये है कि जो आपके हाफ ईयरली थे या फिर जो आपका मिड टर्म था उसको 20 मार्क्स में कन्वर्ट किया गया है और एनुअल को 60 मार्क्स में कन्वर्ट किया गया है। अब क्योंकि इस बार आप 80 मार्क्स का एग्जाम देंगे तो इसको पहले 60 में कन्वर्ट किया जाएगा और फिर 20 मार्क्स जो है आपके यहाँ पे हाफ ईयरली और इसके जो है जोड़े जाएंगे और टीचर्स के नंबर जोड़े जाएंगे और तीनों नंबर को जब जोड़ लिया जाएगा तो आपके यहाँ पे 100 में से अगर आपके जो है यहाँ पे कितने होंगे, 33 नंबर होंगे, तो आप पास कहलाएंगे। तो ये रहा 9th का पासिंग क्राइटेरिया। अब आपको फिर भी जो है यहाँ पे डाउट है तो आप लोग क्या करिएगा, आपने अगर रिजल्ट चेक कर लिया है तो आप अपना रिजल्ट जो है मुझे Instagram पे भेजिए। ये स्क्रीन पे देखिए, ये रहा मेरा Instagram, यहाँ पे मुझे रिजल्ट जो है डीएम करिए। मैं हर एक बच्चे को इंडिविजुअल बता दूंगा वहाँ पे रिप्लाई में देकर कि आपको कितने नंबर चाहिए, यानी हर एक बच्चों को कितना नंबर चाहिए वो मैं आपको बता दूंगा। नीचे कमेंट करके भी बताइएगा आप लोग के कितने नंबर है, तो नीचे भी कमेंट में मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा उस अकॉर्डिंग कि आपको कितना चाहिए। इसके अलावा आप लोग देखेंगे आप लोग के काफ़ी सारे और भी डाउट्स थे तो वो भी चीज़ें जो है यहाँ पे क्लियर की गई है। जैसे कि 11th के पासिंग क्राइटेरिया को लेकर बात करें तो 11th का पासिंग क्राइटेरिया अगेन यहाँ पर यह है कि आपको 33% Marks लाने पड़ेंगे, आपको अलग अलग सेपरेटली Marks लाना है आपको यहाँ पे एग्जाम में से। यानी कि अगर आप 70 Marks के एग्जाम में बैठेंगे तो आपको मिनिमम जो है 23 Marks वहाँ पे आपको अलग से सेपरेटली लाना होगा। 80 Marks वाले एग्जाम में बैठने वाले हैं आप Compartment exam में, तो आपको मिनिमम जो है 26 Marks जो है 80 में से स्कोर करना पड़ेगा, तभी आप पास कहलाएंगे। तो ये चीज़ें जो है यहाँ पे क्लियर है, आपकी 11th के लिए क्रिस्टल क्लियर है, यहाँ पे आपके लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है, क्योंकि 9th वाले बच्चे अगर कम नंबर लाएंगे तो उनको टीचर्स के नंबर जो है उनको हेल्प कर देंगे उनको पास करने में, लेकिन आपको कोई नंबर हेल्प नहीं करने वाला है, आपको कोई भी प्रैक्टिकल के Marks आपको हेल्प नहीं करने वाला। यानी कि अगर आपको प्रैक्टिकल में 30 में से 30 भी है ना, तो भी आपको जो है वो नंबर तब तक नहीं जुड़ेगा जब तक आपके 70 में से 23 नहीं आ जाते। तो ये चीज़ें जो है यहाँ पे क्रिस्टल क्लियर कही गई है। कंपार्टमेंट का पेपर हार्ड आता है क्या? तो ऐसा कुछ भी नहीं है, कंपार्टमेंट का पेपर हार्ड आता है। आगे काफ़ी सारी वीडियोस जो है और भी मैं चैनल पे लाऊंगा, पहले आप लोग कमेंट करके बताइए कितने सारे बच्चे हैं जो कंपार्टमेंट पे वीडियोस चाहते हैं इस चैनल पे। तो मिलते हैं स्टूडेंट्स एक नए वीडियो में। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि आगे भी काफ़ी सारी वीडियोस इसी तरीके से आपके कंपार्टमेंट के रिगार्डिंग और यहाँ पे एग्जाम के रिगार्डिंग जो है आपके लिए मिलने वाला है। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। जय हिंद।